हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और दोस्तों, आज मुझे अपनी गाड़ी में एक प्रॉब्लम दिखाई दी है जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, ताकि आपके साथ अगर कभी आपकी गाड़ी में ये दिक्कत आए तो आप भी उसको खुद से ठीक कर सके। तो यहाँ पर देख सकते हो, ये Rear view mirror जो हमारी गाड़ी में लगा रहता है, इसको हम मैनुअली एडजस्ट करते हैं अपने हिसाब से इस वाले लीवर से, जो इसमें ये लीवर दिया गया रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लीवर को चाहे कैसे भी किधर भी घुमा लूँ इसको, तो जो हमारा ये Rear view mirror है इस पे कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। तो दोस्तों ये लीवर इसीलिए दिया गया रहता है, इतना तो सभी जानते हैं कि इसको, इसकी मदद से हम अपने मिरर को इसको एडजस्ट कर सकते हैं, ऐसे हमें हाथ से नहीं करना पड़ेगा इसको। और जैसे ये जब से काम करना इसने बंद कर दिया है यहाँ से, तब से ये मिरर इतना मतलब लूज हो गया है कि इसको हल्का सा टच करने पे ही, या मतलब थोड़े बहुत झटके भी लगते हैं गाड़ी में, तो ये अपन झटकों की वजह से भी इधर उधर हो जाता है। तो ये दिक्कत इसके अंदर आ रही है, तो इसको कैसे ठीक करना है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अभी जल्दी से इसको ठीक करके देख लेते हैं कैसे ठीक करना है। सिंपली हमें सबसे पहले क्या करना है, ये जो यहाँ पर कवर लगा रहता है इसको खोलना है, ठीक है। इसको खोलने के लिए आप स्क्रू ड्राइवर का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर इसको हाथ से ही खोल सकते हो। मेरा ये ऑलरेडी पहले ही काफ़ी लूज पड़ा है क्योंकि इसका एक लॉक यहाँ वाला जो ऊपर लॉक रहता है वो ठीक है, ये वाला टूटा हुआ है तो नीचे से ये वैसे ही लूज रहता है। तो इसको सिंपली मैं ऐसे पकड़ के और जैसे ही पुल करूंगा तो ये इजीली कवर बाहर निकल आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये कवर बाहर निकल के आ गया है और इसके साथ ये लीवर भी बाहर निकल के आ गया है। और ये लीवर इसके साथ अटैच रहता है तभी वो वर्क करता है Rear view mirror इस लीवर के साथ। अब तो ये बिल्कुल भी इसके साथ अटैच नहीं है, ऐसा लग रहा है जैसे टूट गया हो और इसी वजह से ये काम नहीं कर रहा है। तो इसका क्या मैकेनिज्म है पहले वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो ये आपको तीन वायर नजर आ रहे होंगे, एक ये वाला, ठीक है, और एक ये वाला और एक ये वाला। इसके अंदर ये तीन वायर रहते हैं जो कि इस लीवर में हमें फिक्स करने होंगे और इन्हीं वायर की मदद से हमारा ये Rear view mirror work करता है। तो अभी इसको आ, कैसे लगाना है इसमें वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर इस लीवर के अंदर जो है इसमें एक छोटा सा और एक लीवर रहता है, ये देखो, ये ऐसे पुल करके निकालोगे तो निकल के बाहर आ जाएगा। तो अभी हम इस बड़े वाले लीवर को यहाँ पर रख देते हैं साइड पर और इसके अंदर हमें ये तीनों वायर फिक्स करने हैं। तो इसको यहाँ पर ऐसे रखेंगे और कोई भी एक वायर को इसके अंदर फंसाएंगे। मैं पहले कैमरे को सेट कर देता हूँ एक जगह पर, क्योंकि ये एक हाथ का काम नहीं है, इसमें दोनों हाथ का यूज करना पड़ेगा तभी ये यहाँ पर सेट हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस वाले लीवर में ये तीन ऐसे ऐसे ये गैप दिए गए हैं जिसके अंदर वायर को हमें लॉक करना होगा, ठीक है। तो किसी भी एक वायर को पकड़ना है यहाँ से, ठीक है, और इसके अंदर ऐसे फिक्स करना है। इस, इस इसको इस लीवर को यहाँ पर ऐसे मिडल में रख के और कोई भी एक वायर को ऐसे फिक्स करना है एक साइड करके पूरा, ठीक है। और जैसे ही एक साइड का वायर फिक्स हो जाएगा इसमें, तो ऐसे ही हमें धीरे धीरे दूसरे साइड का वायर इसमें फिक्स करना है। हम क्या करेंगे, इस मिरर को ऐसे इधर से करेंगे तो ये आराम से इधर आ जाएगा। तो अब इस तीसरे दूसरे वाले वायर को इसके अंदर फिक्स करना है। तो ये यहाँ पर दो वायर हमारे इसके अंदर फिक्स हो गए हैं। अब हमें ये तीसरे वाला वायर यहाँ पर फिक्स करना है, तो इस लीवर को नीचे खींच के लाना पड़ेगा। तो ये कैसे आएगा, फिर से हम इस मिरर को दूसरी डायरेक्शन में करेंगे ताकि ये हमें वायर हमारा यहाँ तक आ जाए, लीवर तक। दो वायर तो बड़े आसानी से डल जाएंगे, पर ये जो तीसरे वाला वायर है इसको डालने में थोड़ा सा मुश्किल आएगा, पर हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि होगा नहीं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये जो तीनों वायर है वो इसके अंदर लॉक हो गए हैं, ठीक है। और मैं आपको पास से दिखा देता हूँ कैसे ये लॉक होते हैं। यहाँ पर ये जो जगह बनी रहती है इसके अंदर, थोड़ा सा मैं फोकस कर लूँ पहले आप, ताकि आपको साफ दिखाई दे जाए। ये देख सकते हो यहाँ पर ऐसे आके ये लॉक हो गया है, और इसी तरीके से ये वाला और ये वाला भी। तो ये तीनों वायर इसके अंदर जब लॉक हो जाएंगे उसके बाद ये लीवर बहुत टाइट हो जाएगा, और जो ये हमारा साइड rear view mirror था ये भी बहुत टाइट हो जाएगा। अब ये देखो हाथ लगाने से आगे पीछे नहीं हो रहा है, ठीक है, मूव नहीं कर रहा है, अपनी जगह ही है। जब तक हम इससे नहीं करेंगे वो हिलेगा नहीं। तो ये भी टाइट हो गया है, और ये हमारा जो वायर थे निकले हुए वो भी इसके अंदर फिक्स हो गए। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारा बड़े वाला लीवर है इसको इसके अंदर डालेंगे ऐसे, ठीक है। ये यहाँ पर लॉक हो गया, और उसके बाद जो इसका ये कवर है वो यहाँ पर लगा देंगे सिंपली कुछ इस तरीके से। तो मैं जैसे ही इस लीवर को मूव करूंगा तो देखते हैं हमारा rear view mirror भी मूव होता है या नहीं। तो मैं ये देखो नीचे की साइड मैंने किया तो हमारा rear view mirror ने भी थोड़ा सा नीचे हो गया, ठीक है। अब मैं इसको अपने साइड करता हूँ इधर लेफ्ट, ये देख लो, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये प्रॉपरली वर्क करने लगा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी अपनी गाड़ी की इस कमी को ठीक कर सकते हैं। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताना, और इस वीडियो को लाइक भी करना अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो आपको ये वीडियो। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।